Hello friends, welcome back to my channel Swati's World and Lifestyle. This is Swati. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी dermdoc skin brightening facial kit. तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं, इसका जो first impression है वो मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करूंगी, क्योंकि ये मैं आज फर्स्ट टाइम इतने दिनों से ये जो फेशियल किट है मेरे पास रखी थी और मैं इसको यूज़ नहीं कर पा रही थी, बट आज मुझे इसको यूज़ करना पड़ा क्योंकि मुझे जाना है बाहर और मुझे करना था फेशियल।
friends use कर रहे हैं।
तो मैंने सोचा कि चलो मैं आप लोगों के साथ ये अपना जो first impression है dermdoc facial kit का वो शेयर करती हूँ। तो वीडियो के स्टार्ट करते हैं। ये 33 ग्राम्स का है और ये 150 इसका रिटेल प्राइस है और सारी जानकारी, सारी डिटेल्स मैं आपको दूंगी आगे की वीडियो में। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ये मैंने किस तरह से की और किस तरह से इसके स्टेप्स मैंने फॉलो किए और इस तरह का आप ग्लो मेरे फेस पर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इस समय मैंने अपने फेस पर कुछ भी अप्लाई नहीं किया है। ये देखिए फ्रेंड्स, ना कोई मेकअप है ना कुछ है, सिर्फ फेशियल करके मैं आप लोगों के साथ, ये सिर्फ मेरा लिप बाम यहाँ पर लगा हुआ है और आप मेरे फेस पर ग्लो देख सकते हैं किस तरह से किया है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ।
फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ आज dermdoc skin brightening facial kit का first impression share करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, इसमें एस्कॉर्बिक एसिड है और ये हमारे स्किन को बहुत ही नेचुरल ग्लो देता है, हमारी स्किन को अल्ट्रा हाइड्रेट रखता है, बहुत ही लाइट वेट है और हमारी जो स्किन अनइवन स्किन टोन हो जाता है, पिगमेंटेशन हो जाता है, उसको भी ये ट्रीट करता है। तो फ्रेंड्स, देख लेते हैं इसमें कौन कौन से स्टेप हैं और हमें वो कैसे कैसे करने हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें हमारे निकल कर आते हैं 5 स्टेप्स। तो इसके बाद आप ये देख सकते हैं फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ। फिफ्थ स्टेप्स में हमारा ये फेशियल है कंप्लीट हो जाएगा। फर्स्ट पर हमें यहाँ पर मिल जाता है क्लींजर, दूसरे स्टेप में हमें मिल जाता है यहाँ पर स्क्रब, तीसरे स्टेप में हमें मिलता है यहाँ सीरम, फ्रेंड्स is different, और फोर्थ स्टेप में हमें मिलता है क्रीम, और फिफ्थ स्टेप में हमें मिलता है यहाँ पर peel off mask. Friends, generally fifth step में मास्क ही होते हैं, बट यहाँ पर इन्होंने डिफरेंट दिया है, पील ऑफ मास्क दिया हुआ है। तो देखते हैं कि किस तरह से मैंने ये किया। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने अपना जो फेस है उसको वॉश कर लिया है नॉर्मल वाटर से, और उसके बाद मैं अपने हेयर को बैंड कर लूँगी, क्योंकि फ्रेंड्स जो फेशियल करते समय या कुछ भी अपने स्किन केयर करते समय हम अपने बालों को अगर टाई कर लें वो ज़्यादा बेटर रहता है, क्योंकि हमारे जो बाल हैं वो हमें डिस्टर्ब नहीं करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब मैं रेडी हूँ फर्स्ट स्टेप करने के लिए। तो उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर अपने फेस पर रोज़ वाटर है उसको स्प्रे कर रही हूँ, थोड़ा सा अपने फेस को वेट करने के लिए, जिससे कि हमारा जो क्लींजर है वो अच्छी तरीके से वर्क कर सके। तो फ्रेंड्स, अब मैं फर्स्ट स्टेप करती हूँ यहाँ पर।
तो फ्रेंड्स अब मैं थोड़े से अमाउंट में ये क्लींजर ले लेती हूँ।
क्लींजर का।
ये आप देख सकते हैं, ये मैंने थोड़ा सा अमाउंट ले लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी लाइक जेल है। और फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं मसाज करने के बाद ये गोलियाँ सी बन जाती हैं इस तरह से। और उसके बाद ये हमारे फेस को बिल्कुल क्लींस कर देता है।
ये आप देख सकते हैं।
और अब मेरा जो फेस है बिल्कुल क्लींस हो गया है। अब मैं इसको एक स्पंज से साफ़ कर लूँगी। आप फेस वॉश भी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर सेकंड स्टेप फॉलो कर रही हूँ स्क्रब का। तो फ्रेंड्स स्क्रब हमारी स्किन को बहुत ही ज़्यादा क्लीन कर देता है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा रोज़ वाटर स्प्रे कर लिया है और थोड़े से अमाउंट में मैंने यहाँ पर ये स्क्रब ले लिया है। उसको मैं अच्छी तरीके से मसाज करूँगी 2 मिनट तक। फ्रेंड्स इसमें जो छोटे छोटे से पार्टिकल्स होते हैं वो हमारे पोर्स को ओपन कर देते हैं, जिससे हमारे अंदर की जो मैल होती है, पॉल्यूशन होता है, वो सब निकल जाती है। अगर थोड़ा सा आपको हाथ टाइट लगता है तो आप इस पर पानी की जगह आप इस पर रोज़ वाटर लगाएं तो आप इफ़ेक्ट देखेंगे बहुत ही ज़्यादा अच्छा आया है। उसके बाद मैं अपने फेस को क्लींस कर लूँगी एक वेट स्पंज की हेल्प से। और उसके बाद मैं लूँगी यहाँ पर थर्ड स्टेप। थर्ड स्टेप में फ्रेंड्स सीरम है और उसकी 2 से 4 बूंद मैं अपने हाथों पर लेकर अच्छी तरीके से अपने फेस पर डैब डैब मोशन में अप्लाई करूँगी और इसको एब्जॉर्ब हो जाने तक मैं अपने फेस की मसाज करूँगी और अपने फेस की जो एरियाज़ हैं उसको लिफ्ट करूँगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। 2 से 5 मिनट तक आप इस तरह का स्टेप करेंगी तो ये सारा जो सीरम है एब्जॉर्ब हो जाएगा, जैसा आप देख सकते हैं। अब हमें क्या करना है, हमें अपने स्किन पर से इसको हटाना नहीं है, हमें इसी के ऊपर अपना जो चौथा स्टेप है वो फॉलो करना है। सीरम मेरी स्किन में एब्जॉर्ब हो चुका है। अब हम अपने फोर्थ स्टेप की तरफ चलते हैं, जो है क्रीम। फ्रेंड्स क्रीम से हम अपने फेस को मसाज देंगे
जब तक क्रीम हमारी स्किन में एब्जॉर्ब नहीं हो जाती तब तक।
थोड़ा सा वेट करने के लिए आप पानी या रोज़ वाटर या फिर टोनर भी यूज़ कर सकते हैं अपनी स्किन के अकॉर्डिंग। आप अपने जो पॉइंट्स हैं वहाँ पर इस तरह से मसाज करेंगे जहाँ जहाँ आपके फाइन लाइंस आ चुकी हैं। नोज़ एरिया पर आपकी फाइन लाइंस आती हैं तो आप यहाँ पर रिंग फिंगर की हेल्प से सर्कुलर मोशन में आप मसाज कर सकती हैं। आइज़ एरिया पर भी आप इस तरह से मसाज कर सकती हैं जो इनर कॉर्नर हैं, और चिन एरिया पर भी आप रिंग फिंगर की हेल्प से मसाज कर सकती हैं। फोरहेड पर आप इस तरह से प्रेशर देकर थोड़ा सा मसाज कर सकती हैं, बट फ्रेंड्स ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। वीडियो में ये 4 की स्पीड है इसलिए आपको बहुत ज़्यादा जल्दी और स्पीडली लग रहा है, बट आपको बहुत ही हल्के हाथों से करना है। आंखों के एरिया पर आपको रिंग फिंगर से करना है और आईब्रोज पर आपको इस तरह से प्रेशर देना है हल्का। तो फ्रेंड्स आप बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील करेंगी। मसाज जो होता है फेशियल में बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप होता है, जिससे हमारी जो स्किन है वो रिलैक्स भी फील करती है और प्लम्पी फील करती है और जो हमारी फाइन लाइंस वगैरह हैं वो भी क्योर हो जाती हैं। तो friends, ये 10 से 15 मिनट तक अगर आप कर सकती हैं तो कर लीजिए, अदरवाइज़ जितनी देर आप कर सकती हैं वो कर सकती हैं। बट इस तरह के स्टेप्स को ज़रूर फॉलो कीजिए अपनी रिंकल्स को हटाने के लिए। मसाज से friends हमारी जो स्किन का ब्लड सर्कुलेशन होता है वो भी अच्छी तरीके से वर्क करता है और हमारे स्किन पर एक नेचुरल ग्लो आता है, हमारी स्किन हाइड्रेट हो जाती है। बट ध्यान रहे friends कि जब भी हम मसाज करें तो हमें अपवर्ड मोशन में और सर्कुलर मोशन में ही मसाज करना है, जिससे कि हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है वो इम्प्रूव होगा। उसके बाद friends हमें वेट स्पंज से अपने फेस को साफ़ कर लेंगे और उसके बाद friends हमारी बारी आती है फिफ्थ स्टेप की, जो है हमारा फेस मास्क। तो friends यहाँ पर फेस मास्क है पील ऑफ फेस मास्क। उसको मैं अच्छी तरीके से एक थिक लेयर अपने फेस पर लगा लूँगी। friends जब भी आप पील ऑफ मास्क लगाएं तो आप एक थिक लेयर लगाएं। उससे क्या होगा friends कि जब भी हम इस पैक को रिमूव करेंगे तो ये इजीली रिमूव हो जाएगा। अगर हम एक थिन लेयर लगाते हैं और बहुत हल्का अमाउंट लेकर अपने फेस पर लगाते हैं तो वो अच्छी तरीके से वर्क भी नहीं करेगा और जब हम इसको रिमूव करेंगे तो वो अच्छी तरीके से नहीं छुट पाएगा और वो बीच में से टूट जाएगा। इसको 15 से 20 मिनट तक के लिए अच्छी तरीके से सूखने दें पूरा। जब ये पूरी तरीके से सूख जाएगा तो ये रिमूव भी बहुत ही ईजीली हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसको आपको अपवर्ड मोशन में ही रिमूव करना है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। आप ऊपर से नीचे की तरफ इसको रिमूव ना करें। इस तरह से आप रिमूव करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो फेशियल हेयर है वो भी रिमूव हो गए हैं। उसके बाद आप हटा लीजिए इसको और नॉर्मल वाटर से आप अपना फेस वॉश कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कि स्किन बहुत ही ज़्यादा हाइड्रेट हो गई है, प्लम्पी फील करती है मेरी स्किन और बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग इफ़ेक्ट देता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस समय अभी मैं फेस वॉश करके आई हूँ और आप मेरी स्किन पर ग्लो देख सकते हैं। मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ कि जो मेरा फेस है बिल्कुल क्लैरिफाई हो चुका है, कोई भी निशान या कोई भी पिगमेंटेशन वगैरह फेस पर नहीं है और एक ग्लो ऐड हो गया है। उसके बाद friends आपको क्या करना है, आपको टोनर ज़रूर से यूज़ करना है। कोई सा भी टोनर आप अपनी स्किन पर लगा सकते हैं जो आपकी स्किन को सूट करता है। फ्रेंड्स टोनर को गर्मियों में कभी भी स्किप ना करें, क्योंकि friends टोनर जो होता है जो हमारे स्किन पोर्स होते हैं उसको मिनिमाइज़ करता है और हमारे जो पीएच बैलेंस है उसको मेंटेन करके रखता है। इसलिए टोनर को हमेशा यूज़ करें और अपने स्किन में एक अलग ही इफ़ेक्ट देखने को आपको मिलेगा। अब friends आप जब भी ये फेशियल करें, कहीं भी जाने से एक दिन या 2 दिन पहले करें, नहीं तो आप एक रात पहले इसको कर लीजिए और नेक्स्ट डे आप इसका ग्लो जो है वो देख सकते हैं। जो आपकी स्किन है बहुत ही ज़्यादा हाइड्रेटिंग फील करेगी और आपको कोई भी ज़्यादा स्किन केयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
तो friends, ये था मेरा आज का फेशियल किट का first impression आप लोगों के साथ। आप मुझे बताइएगा वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल पे, क्योंकि इस तरह की जो fashion, beauty, makeup, skin care से रिलेटेड वीडियोस हैं मैं अपने चैनल पर लेकर आती रहती हूँ। और आप मुझे सजेशन दे सकते हैं कि आप मेरे चैनल पर क्या देखना पसंद करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thanks for watching.